नमस्कार, मैं हूँ Ramesh Bhatt. मैं पहाड़ की प्रतिभाओं को आपको दिखाता हूँ और जब जब पहाड़ की प्रतिभाएँ uttarakhand को गौरवान्वित करती है, हर उत्तराखंडी का सीना चौड़ा हो जाता है। परिस्थितियाँ विपरीत हो, सामने कई चुनौतियाँ हों, लेकिन जब ankit kumar ठान लेते हैं तो वो 10 किलोमीटर की दौड़ को 29 मिनट 51 सेकंड में पूरी कर राष्ट्रीय खेलों में Gold Medal लेके आते हैं। आप सोचिए, चुनौती सबसे बड़ी गरीबी थी, क्योंकि परिवार का भरण पोषण कैसे हो, लेकिन ankit kumar ने इन सब की परवाह किए बिना अपने दौड़ पे हमेशा फोकस रखा और आज हर उत्तराखंडी उनके लिए शुभकामनाएँ दे रहा है। मेरे साथ pauri garhwal बनास गांव के राठ क्षेत्र से ankit kumar जुड़ रहे हैं, जिन्होंने कमाल कर दिया साहब। और जब वो दौड़ रहे थे, हर उत्तराखंडी का सीना गर्व से ऊँचा हो रहा था, उनके कंधे चौड़े हो रहे थे ankit kumar को देखकर, और ऐसा लग रहा था पहाड़ की प्रतिभा राष्ट्रीय खेलों में uttarakhand का नाम गौरव दिलाने के लिए भाग रही है। बहुत बहुत धन्यवाद ankit kumar आपका Devbhoomi Dialogue के मंच से जुड़ने के लिए। आपकी प्रतिभा को वंदन है, प्रणाम है। जरा बताइए, जब आप दौड़ रहे थे तो दिमाग में क्या चल रहा था? वो दृश्य ही देखने में बड़ा अद्भुत था।
हाँ सर, मैं जब दौड़ रहा था तो मेरा जो जब मैं दौड़ रहा था तो मेरा जो सबसे पुराना टाइम था, जब मैं सबसे पहले बचपन में प्रैक्टिस किया करता था और यही दिमाग में चल रहा था कि मैंने इतनी मेहनत की है और मैं इस मेहनत को आज मेरे को ये, अ, मेहनत इतनी तक लेके आ रखी है, इस ट्रैक में लेके आ रखी है जहाँ मैं अपना प्रदर्शन कर सकूँ सर।
तो जब आप जीते तो आपने सबसे पहले अपने घर में किसको बताया?
अ, सबसे पहले तो मैंने अपनी मम-, माँ को बताया था, क्योंकि मेरे घर वालों को, अ, सबसे पहले जब भी मैं जीता था पहले सबसे पहले मैं घर ही बताता था, माँ को, पापा को,
और चैलेंजेस बहुत थे अंकित, आपके सामने चुनौतियाँ बहुत थी।
भाई बहन को।
हाँ, क्योंकि आपके पिता, आपके पिता क्या कार्य करते हैं?
मेरे पिता दिहाड़ी मजदूरी करते सर, उन्होंने दिहाड़ी मजदूरी करके मेरा जो भी था मेरा मेरे को आगे बढ़ाया। मेरे
तो जब आप जीते तो फिर जी जी बोलिए बोलिए।
मेरे ऊपर मेरे, मेरे ऊपर बहुत ही ज्यादा ये लगा लो कि मेरे परिवार की ऐसी कंडीशन हो चुकी थी कि, अ, जब ग-, मैं घर कॉल भी करता था तो घर वाले बोलते थे, अ, कि मतलब ऐसी स्थिति आ रखी कि सड़क पर रहने की स्थिति आ गई है, इतना मतलब इतना ज्यादा मेहनत की उन्होंने मेरे लिए। मेरे, मेरा तो इतना बड़ा भी योगदान ही है जितना योगदान मेरे घर वालों का है मेरे पीछे।
बट अब आप उस लाइन पे आ गए हैं, अब उनके जीवन में आप खुशियाँ ला सकते हैं। एक खुशी तो आप ला चुके हैं, केवल अपने घर वालों के लिए नहीं, पूरे uttarakhand के लिए Gold Medal ला के।
हाँ जी सर। मेरा अ, मेरा मेरा पहले से ही सपना था कि पहले से ही मैं ये पहले गांव में भर्ती की तैयारी किया करता था। पहले से मेरे अंदर एक लगन थी कि मैं कुछ करना है, मुझे कुछ अपने uttarakhand के लिए और इंडिया के लिए कुछ गौरव वाली बात करनी है। तो मैं जब गांव में पहले भर्ती की तैयारी करता था, पहले यही था दिमाग में कि मुझे भर्ती होना है। और जब मैं भर्ती में सेलेक्ट नहीं हो पाया, मेडिकल थोड़ा मेडिकल अनफिट के कारण, तो मैंने फिर यही कि मैं दौड़ता ही रहा। मैंने ये लगा लो सर आप, जब मैं बारह साल का था तो सुबह शाम, सुबह मैं बीस किलोमीटर होके आता था, फिर शाम को पाँच दस किलोमीटर, बस ये लगा लो कि आप, मैं जब भी मार्केट जाता था तो मैं गाड़ी का किराया जो मम्मी पापा लोग देते थे मैं उसे खा देता था, अपनी जो जो भी चीज़ थी वो खा लेता था, फल फ्रूट। बाकी मैं दौड़ते हुए पैदल आता था। मेरा ये लगा लो कि मार्केट यहाँ से पाँच किलोमीटर दूर है, मैं ज़्यादा गाड़ियों में आना जाना भी पसंद नहीं करता था सर।
तो आप दौड़ लगा लेते थे, मतलब जितना गाड़ी से जाना है उन पैसे का इस्तेमाल आप अपनी डाइट के लिए करते थे और रास्ता आप दौड़ के पूरा कर लेते थे।
हाँ जी सर, मेरे अंदर ऐसा जोश था कि मैं रात को दो बजे का टाइम भी नहीं देखता था। मैं ये रात को टाइम भी नहीं देखता था कि कितना टाइम हो रहा। ये लगा लो मैं दो बजे रात को भी प्रैक्टिस करके आता था। बस दिमाग में यही चल चलता था कि मुझे कुछ करना है, कुछ अलग करना है मुझे।
और आप अलग कर रहे हो। तो सेना में जाने, सपना तो सेना में जाने का था और उसके लिए आपने तमाम प्रयास भी किया,
हाँ जी सर।
बट अच्छा है, आपको तो देश का नाम रोशन करना था, आपको तो देवभूमि uttarakhand का नाम रोशन करना था।
जी सर, मुझे आज बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है कि मैंने ये कामयाबी हासिल की। मुझे अ, मैंने देवभूमि का नाम रोशन किया, पूरे राठ क्षेत्र और पूरे uttarakhand का नाम रोशन किया। और मैं मुझे सरकार से ये विनती है सर, मुझे आगे भी सपोर्ट करे कि मैं अपना हंड्रेड परसेंट आगे इंडिया के लिए कुछ कर सकूं। और मैं कुछ करने की।
मैं आपको विश्वास दिलाता हूं अंकित, मुझे लगता है आप अपना कार्य जारी रखिए, आपकी मदद के लिए इतने हाथ आगे आ जाएंगे आप कल्पना नहीं कर सकते।
हाँ जी सर।
बस आप अपना फोकस रखिए, अभी तो आपको बहुत सारे मैदान जीतने हैं।
जी सर, मेरा यही मैं अपनी मेहनत और लगन प्रयास करता रहूंगा और यही मेरा यही सपना है कि मैं आगे अपने इंडिया के लिए कुछ यही आगे प्रदर्शन करके अपने भारत को पूरा मेडल से संतुष्टि प्राप्त कर सकूं।
तो अभी अभी आपकी आगे की प्लानिंग क्या है, क्योंकि आपको पता है अगला National Games हमारे uttarakhand में होने वाला है।
हाँ जी सर। तो सर यही मैं अ, अभी मेहनत और भी अच्छा प्रयास करूँगा और भी अच्छी मेहनत करूँगा और मैं यही उस खेल में भी बहुत अच्छा प्रयास करूँगा मेडल के लिए।
तो अभी सरकार की ओर से कोई सहयोग मिलता है आपको?
अभी तो सर सरकार की ओर से कोई सहयोग नहीं मिला और मैं उम्मीद करता हूँ आगे सरकार सहयोग करेगी करेगी।
बिल्कुल। आगे आगे की तैयारी क्या, आगे लक्ष्य क्या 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 लक्ष्य रखे आपने? अब आपको अपने लक्ष्य बड़े करने होंगे, क्योंकि आपने जो लक्ष्य का संधान किया, अब लक्ष्य बड़े रखने होंगे।
मेरी मेहनत ही मेरे लक्ष्य है सर, मेरी मेहनत ही मुझे जो मैं सोच रहा हूँ, मैं ये सोच रहा कि मैं अपना पूरा राठ क्षेत्र और पूरा uttarakhand पौड़ी क्षेत्र और पूरा इंडिया का नाम रोशन करूँ।
हम्म।
तो मेरा यही लक्ष्य है सर, मैं आगे अपने देश के लिए कुछ करूँ।
तो आपकी माताजी ने आपसे क्या कहा जब आप जीत के घर पहुंचे? अभी मैं बता दूं, बनास गांव में से ही जुड़े हैं मेरे साथ अंकित। अंकित, माताजी ने क्या खिलाया?
माँ ने बचपन से ही बहुत ही ज़्यादा प्यार प्रेम दिया और आपको सबको तो पता ही है कि एक माँ जन्म जब पेट में बच्चा रहता है उस समय भी उतना कष्ट रहता है, जब बच्चा हो जाता है फिर उसके बाद भी बहुत ही ज़्यादा कष्ट है। मेरी माँ ने मेरी माँ ने ये लगा लो कि दो वक्त की रोटी भी नहीं खाई, पर जो भी हमारे लिए किया, हमारे लिए, हमारे ये लगा लो हमारे पेट के लिए किया, अपने आप भूखी रही पर हमारे लिए किया था, हमें खिलाया पिलाया, हालांकि अपने आप भूखे रही, पर हर माँ का दर्द एक बच्चा नहीं समझ पाएगा तो और कौन समझ पाएगा।
तो अब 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 अंकित आपकी जिम्मेदारी है, आपकी कामयाबी जो है उनको वो सारी खुशियां देगी, आपकी मेहनत, आपकी कामयाबी जिसके लिए उन्होंने दिन रात एक किया है। अब आपको उनके जीवन में खुशियां लानी है, आपकी जिम्मेदारी है।
मेरा ये जो भी मेहनत का फल है वो सारा मेरे घर वालों को जाता है, क्योंकि मैं नहीं सोचता कि मैंने इतनी मेहनत करी है, मैं यही सोचता हूँ मेरे मेरे पीछे मेरे घर वालों ने मेहनत करी है, क्योंकि उन्होंने ही पूरी दिन रात एक की है। मैं जब भी बोलता हूँ माँ कि मुझे इतने पैसों की ज़रूरत है, तो वो कहीं ना कहीं से करके करते हैं घर वाले, यही दिहाड़ी मजदूरी करके। तो सर मैं सरकार से यही विनती रखूंगा कि मुझे आगे सपोर्ट करें।
हम्म।
मैं और भी अपना हंड्रेड परसेंट आगे अच्छा करूँगा।
बिल्कुल, आप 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 अपना हंड्रेड परसेंट जारी रखो, बारी बाकी व्यवस्था सब ईश्वर करता है। अंकित, मेरा विश्वास मानो, आपके रास्ते की सारी कठिनाइयां वो दूर कर देगा, आपके लिए सारे रास्ते बन जाएंगे, क्योंकि आपने पहला मुकाम हासिल कर लिया है।
हाँ जी।
और आप सोचिए, अंकित का सपना था फौज में जाना, बारह साल से उसके लिए दौड़ लगा रहा था, अपने को फिट रख रहा था ताकि मैं सेना में भर्ती हो जाऊं। लेकिन अगर भर्ती नहीं भी हो पाया तब भी उसने अपना हौसला नहीं छोड़ा। उसका संकल्प हमेशा से ही कुछ बड़ा करने का था। वो नशे की तरफ नहीं गया, वो दूसरी तरफ नहीं गया, उसने अपने लक्ष्य को अपने सामने रखा। और आज देखिए, राष्ट्रीय खेलों में 10 किलोमीटर की रॉक रिकॉर्ड 29 मिनट्स 51 सेकंड में कंप्लीट की और Gold Medal हासिल किया और आगे बड़े लक्ष्य रखे हैं अंकित ने। अंकित, मैं चाहता हूं एक संदेश uttarakhand के युवाओं के नाम। अब तो आप uttarakhand के ब्रांड एम्बेसडर हो भाई।
मैं उन भाई बहन को और यही कहना चाहता हूँ कि जितना हो सके नशे से मुक्त रहे, क्योंकि आपका जो जिन परिस्थितियों के कारण माता पिता ने इतना बड़ा किया है और आप ये जो लास्ट में ये हरकतें करते हो, नशा नुशा करते हो, तो प्लीज़ इसे मत कीजिए, क्योंकि हर माता पिता यही चाहता है कि ये कि हमें बाद में बच्चा अगर नाकाम भी रहा पर बाद में ये दुख तकलीफ तो ना दे कि ये नशा नुशा करे। और हर माता पिता को यही खुश रखे कि मतलब हर माता पिता को अपने ऊपर एक नाज होना चाहिए कि मेरा बच्चा अच्छा है, ऐसे नशा नुशा नहीं करता है।
चलिए अंकित, बहुत धन्यवाद Devbhoomi Dialogue से जुड़ने के लिए और बहुत शुभकामनाएं आपको। मेरी ईश्वर से प्रार्थना है आपके माता-पिता का सपना आप पूरा करें, देवभूमि के साथ-साथ आप भारत के स्वप्न को भी पूरा करें और हर उत्तराखंडी के साथ-साथ हर भारतीय को गौरव प्रदान करें अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, और कर्म क्षेत्र में जाते समय हमेशा अपने लक्ष्य का संधान करें। हम सबकी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आपके कदम रुकने भी नहीं चाहिए, थकने भी नहीं चाहिए, वो हमेशा आगे बढ़ने चाहिए और बाकी सारी व्यवस्थाएं हो जाएंगी, मेरा विश्वास मानिएगा अंकित। बहुत धन्यवाद। और आपके गांव के लोगों को भी बहुत बधाई, बनास गांव के लोगों को। मैं देख रहा था सारे आपके आसपास खड़े थे, बहुत खुश हैं आपसे मिलके। बहुत धन्यवाद अंकित, बहुत शुभकामनाएं भविष्य के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका और आपके Devbhoomi uttarakhand चैनल का।
चलिए, बहुत धन्यवाद। मेरी कोशिश रहती है कि मैं हमेशा देवभूमि uttarakhand की प्रतिभाओं से आपको रूबरू कराऊं। आप देखिए, मां ने दो वक्त की रोटी नहीं खाई, लेकिन बेटे के लक्ष्य को पूरा करने के लिए अपना जीवन न्यौछावर कर दिया। पिता खच्चर से रेता बजरी ढोते हैं, लेकिन अपने बच्चे के लिए कोई कमी नहीं की। लेकिन अंकित की भी तारीफ करनी होगी कि अंकित अपने लक्ष्य से भटका नहीं और वो अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़े जा रहा है। हम सबकी क्या जिम्मेदारी हो सकती है? हम सबकी जिम्मेदारी ये हो सकती है, हम अंकित के साथ खड़े हों, जिस भी रूप में हो अंकित की मदद करें, उसका हौसला बढ़ाएँ, उसको ये महसूस होना चाहिए क्या हुआ, आर्थिक परिस्थिति सही नहीं है तो क्या हुआ, uttarakhand तो उसके साथ खड़ा है, उत्तराखंडी तो उसके साथ खड़ा है। जिस दिन ये भाव हर उत्तराखंडी के भीतर आ जाएगा, मेरा यकीन मानिए हम uttarakhand की दशा और दिशा बदल सकते हैं। जिस लक्ष्य के साथ Devbhoomi Dialogue चल रहा है, उसका एकमात्र उद्देश्य है हर चेहरे में खुशहाली लाना, पहाड़ में रौनक लाना, रिवर्स पलायन की ओर लोगों को लेकर आना और कुल मिलाकर अपने uttarakhand को खुशहाल बनाना। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारी इस खास पेशकश को देखने के लिए।